स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम एक टॉपिक या फिर एक कहें एक सर्वे किया गया है उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। और उस सर्वे में पता चला है कि भारत की जो जनसंख्या आने वाले टाइम में कम होने वाली है। अब ये कम कैसे होने वाली है, आज यही हम चर्चा करने वाले हैं। अब हाल ही में NFHS यानी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे किया गया है, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019-21। इसके जो इन्होंने जो अपने आंकड़े निकाले हैं, इन्होंने कहा है कि जो Total Fertility Rate होता है, टोटल TFR यानी Total Fertility Rate, कुल प्रजनन दर, वो कम हुई है। मतलब कम क्या हुई है, पहले 2.2 थी, अब कितनी हो गई है, 2 हो गई है। तो यानी Total Fertility क्या होती है इसके बारे में बता देता हूं। देखो, Total Fertility Rate का मतलब होता है या फिर कहीं कुल प्रजनन दर का मतलब होता है यानी TFR कि एक महिला अपने जीवन काल में कितने बच्चों को जन्म देती है, उसे कहते हैं Total Fertility Rate यानी कुल प्रजनन दर। यानी एक महिला अपने जीवन काल में कितने बच्चों को उसने जन्म दिया। अब कहा यह जाता है कि अगर एक महिला 2.1 यानी 2.1 बच्चा पैदा करती है एक देश के अंदर, मतलब कि जहां पर एक देश है उसमें जितनी भी महिलाएं हैं वो 2.1 बच्चा पैदा कर रही हैं, तो उस देश की जो जनसंख्या है वो ना तो बढ़ेगी ना वो घटेगी, यानी स्थिर रहेगी कहा यह जाता है। सर ये 2.1 बच्चा कैसे कर सकती है बच्चा? देखो ये एक औसत है 2.1, यानी कि एक महिला ने 3 किया, किसी ने 4 किया, तो किसी ने 1 किया, किसी ने 2 किया, तो ऐसे जो है चीजों को मतलब मेंटेन किया गया है। तो यहाँ पे, यहाँ पे औसत निकाला गया है कि 2.1 का मतलब है एक ने कम कर दिया तो एक ने ज्यादा कर दिया, यानी किसी भी देश में अगर महिलाएं जो है वो 2.1 बच्चा पैदा कर रही हैं तो उस देश की जो जनसंख्या है ना तो वो कम होगी ना वो ज्यादा होगी, वो स्थिर रहेगी। तो ये कहा है। और हमारे देश की कितनी हो गई है आज की डेट में, 2 हो गई है। पहले कितनी थी, 2.2 थी। तो Total Fertility Rate समझ में आया कि Total Fertility, Fertility Rate कहते हैं किसके? ये थोड़ा सा मुझे ना कोल्ड हुआ हुआ है, बोलने में प्रॉब्लम हो रही है। ओके, अब क्या हो रहा है कि क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसके बारे में जान लेते हैं कि काफी टाइम से जो भारत सरकार जो है वो एक फैमिली हेल्थ प्लानिंग यानी फैमिली प्लानिंग जो चला रही है, काफी सारे परिवार नियोजन कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा चलाए जा रहे हैं। 2015-16 की रिपोर्ट की माने तो वहां पर 2.2 ये थी और आज ये 2.0 हो गई है, यानी काफी ज्यादा थी, आज 2.0 लेकर आ गए हैं। शहरों में ये 1.6 है और गांवों में ये 2.1 है। और 1950 की बात करें तो वहां पर तो भैया 6 थी, बहुत ही ज्यादा, मतलब इतनी ज्यादा की गई थी। अब क्या कारण है, क्यों आई है ये नीचे? अब इसके पीछे भी काफी सारे रीजन है, मतलब कि, आ, कि सरकार ने काफी सारी स्कीम चला रखी है, उस स्कीम के तहत काफी चीजों को सुधारा गया। तो वहां पर एक आता है महिला सशक्तिकरण यानी वुमन एम्पावरमेंट। वुमन एम्पावरमेंट का मतलब है कि महिलाओं को यहाँ पे समझाया गया, उनको फैमिली प्लानिंग के बारे में बताया गया कि परिवार नियोजन कैसे करना है, विवाह की आयु क्या होनी है, महि-, महिला सशक्तिकरण वुमन एम्पावरमेंट किया गया, जिसके कारण ये हमें TFR में कमी आने का योगदान हमें मिला।
गर्भ निरोधक कि भैया अभी जो जैसे गर्भ निरोधक का मतलब बढ़ा है, जैसे कि पहले जो था 54% इसका यूज किया जाता था, अब 67% इसका यूज किया जाने लगा। एक तो ये हो गया। दूसरा है, तीसरा है मतलब रिवर्सिबल स्पेसिंग, यानी बच्चों के बीच के अंतर, यानी महिलाएँ जो है वो एक बच्चा करने के बाद कितने टाइम बाद सेकंड बच्चा करनी, तो इसके बीच अंतर। साथ ही साथ नसबंदी के परिणाम स्वरूप मुआवजे दिए गए छोटे परिवारों के लिए, मान मतलब कि कुछ यहाँ पर आ, स्कीम चलाई गई जिसके कारण यहाँ पर हमें ये रिजल्ट देखने को मिले। सरकार भी काफी टाइम से ये काम कर रही है और भारत जो है वो पहला देश है जो क्या किया है, नेशनल लेवल के ऊपर परिवार नियोजन कार्यक्रम शुरू किया है उसने, मतलब कि फैमिली प्लानिंग इसने शुरू करने वाला पहला देश है ये। अब इतने सारे काम करने के बाद हमें ये रिजल्ट देखने को मिले हैं। काफी टाइम से गवर्नमेंट लगी हुई है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, काफी टाइम से परिवार नियोजन यानी फिर फैमिली प्लानिंग को वो प्रमोट करने में लगे हुए हैं। हम दो हमारे दो, ये वाली चीज चीज है वो काफी टाइम से ये टैग लाइन फॉलो करवा रहे हैं। अब क्या है कि सरकार ने कौन कौन सी चीजें की हैं, अब जरा उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। सरकारी कुछ सरकारी पहले देख लेते हैं कि भाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जी, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 2019 में स्वतंत्रता दिवस के ऊपर भाषण दिया गया कि देखो देशभक्ति जरूरी नहीं कि आप बॉर्डर पर खड़े होकर ही करो, देशभक्ति ये भी है कि आप देश की जनसंख्या को नियंत्रण भी करो। तो ये है मिशन परिवार मिशन परिवार विकास। तो जहां पर Total Fertility Rate ज्यादा है वहां पर 146 उच्च प्रजनन क्षमता वाले जिलों में गर्भ निरोधक आ, मतलब या फिर कहें परिवार नियोजन सेवाओं, इनको बढ़ावा दिया गया काफी ज्यादा। 2017 में मिशन परिवार विकास शुरू किया गया। अब राष्ट्रीय परिवार नियोजन क्षतिपूर्ति योजना यानी national family planning insurance scheme भाई 2005 में शुरू की गई थी। जो नसबंदी करा रहे हैं, अगर वहां पर कोई मृत्यु हो जाती या फिर कोई भी अलग प्रॉब्लम आ जाती है तो वहां पर बीमा किया जा रहा था। अब नसबंदी करवाने के लिए मुआवजा की योजना की गई थी कि भैया आपको मुआवजा दिया जाएगा यहाँ पर। तो काफी सारी स्कीम जो है वो गवर्नमेंट चला रही है अपनी मर्जी से, ऐसे पकड़ पकड़ के नहीं है यहाँ पर कोई सोचे। तो ये था। अब क्या हुआ, ये मतलब अगर ये कम हो रही है तो इससे क्या होगा, क्या फायदे होंगे? फायदा ये होगा कि देखो देश की जो टी एफ आर जो है वो दो होने से अब जो जनसंख्या है वो कम होगी। अब इससे क्या होगा कि हमारा देश में जो हम चाह रहे थे कि भाई जनसंख्या ना बढ़े, वो हम हासिल कर पाएंगे। अब टी एफ आर ये हर कोई देश चाहता है कि 2.1 जो है उसकी देश की मतलब कि ये Total Fertility Rate 2.1 ही रही है, हर कोई देश चाहता है। अब भारत में दो हो गई है तो यानी हम जनसंख्या में स्थिरीकरण का जो हम चाहते थे कि स्थिरीकरण आए वो हासिल कर लेंगे हम। अब इससे क्या होगा कि एक देखो बहुत बड़ी जनसंख्या है, अब उस जनसंख्या के विकास के बारे में सोचना, उन तक सारी सुविधाएं पहुंचाना, अब जनसंख्या कम होगी तो हम जल्दी ही उन तक पहुंच पाएंगे, उनका विकास जल्दी हो पाएगा। तो एक ये रीजन भी कहा जाता है। तो इसके प्रति जो सरकार है उसको ज्यादा जरूरत नहीं होगी बहुत सारे लोगों की चिंता करने की, क्योंकि अब लोग कम हो जाएंगे। तो एक ये रीजन।
महत्व है। अब एक ये चीज कहा जाता है कि भाई अब युवाओं को जल्दी से जल्दी यहाँ पर आर्थिक विकास होगा, ठीक है। अब आर्थिक विकास तो देखो यार, इन्होंने कहा है कि आर्थिक विकास जरूरी नहीं कि केवल इससे हो, उनके लिए सरकार को बहुत सारी चीजें चलानी पड़ेंगी, शिक्षा से रिलेटेड हो गई, उनके कोई स्किल प्रोवाइड करनी हो गई, तब जाके आर्थिक विकास होगा। यहाँ पर एक रीजन इन्होंने ये भी दिया है। आगे जनसंख्या में वृद्धि में कमी होगी। देखो जब हमारा देश 2024-28 में ये प्रिडिक्ट कर लिया गया था कि भाई हम सबसे ज्यादा आबादी वाले देश हो जाएंगे 2024-28 के बीच में, लेकिन अब इसमें देरी होने वाली, जो काफी अच्छी चीज है। आगे अब चिंता के रुझान क्या है, अब आपने पॉजिटिव देख लिए, नेगेटिव चीजें क्या है। नेगेटिव चीजों में देखो महिला नसबंदी की वृद्धि 2015-16 में 36 से आज की डेट में 38 हो गई है। कहा जा रहा है कि महिलाओं का ज्यादा नसबंदी किया जा रहा है एज कंपेयर टू पुरुष, कि पुरुष इस चीज से भाग रहे हैं। अब कम टीएफआर से सम, की चिंताएं क्या होंगी, देखो 2.1 बच्चा हो रहा तो सही है कि भाई 2.1 फर्टिलिटी रेट चल रही है किसी देश की, बिल्कुल सही है, वहां पे ना तो जनसंख्या बढ़ेगी ना घटेगी, लेकिन अगर उससे कम है तो ऑब्वियसली एक टाइम बाद जनसंख्या में कमी आ जाएगी। और दूसरी चीज ये होगी कि जो शहर हो गए हमारे, जो गांव हो गए, वहां पर शहरों में तो ज्यादा प्रॉब्लम ये है कि अगर ये 2 पॉइंट या जैसे कि 1.6 है या फिर कहीं पूरे देश की जो जनसंख्या है 2 पॉइंट, मतलब जनसंख्या क्या टी एफ आर 2.0 है, अगर ये यही रहेगी तो हमारे यहाँ पर वृद्धों की जनसंख्या ज्यादा होगी और यहाँ पर जैसे कि चीन के अंदर हो रहा है वहां पर युवा की जनसंख्या कम है, वृद्धों की जनसंख्या ज्यादा है, तो ये एक चिंताजनक रुझान है। तो ये जो चीज थी आज की, हमने ये देखा कि टीएफआर क्या है, Total Fertility Rate क्या है, किसी देश की कितनी होनी चाहिए, हमारे देश की कितनी हो गई है, इससे क्या फायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे। आई होप सो आप लोगों को ये लेक्चर समझ में आया होगा, और समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और आपको यहाँ पर ये पीडीएफ चाहिए तो टीवी इसके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, फेसबुक ग्रुप का, फेसबुक पेज का, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ मिल जाएगी। Thank you for watching this video.